2024 के लिए कौन से हैं best mid cap mutual funds जहां पर आप लोग लॉन्ग टर्म INVESTMENT का प्लान कर सकते हैं। ये प्रश्न मेरे एक सब्सक्राइबर ने पूछा था और इस वीडियो में हम लोग इसी के बारे में बात करेंगे। तो बात आती है कि मिड कैप ही क्यों? देखिए, अगर आपको लॉन्ग टर्म में बढ़िया returns चाहिए और अगर आप मीडियम वॉलेटिलिटी यानी उतार चढ़ाव को डाइजेस्ट कर सकते हैं तब mid-cap funds आपके लिए ही हैं। चलिए इस बात को आपको एक उदाहरण से समझाता हूं। अब आप यहाँ पर निफ्टी मिड कैप 100 इंडेक्स को देखें जिस पर लगभग सभी mid cap funds बेस्ड रहते हैं और इस इंडेक्स में 100 बेहतरीन मिड कैप स्टॉक्स होते हैं। आप देखें कि ये इंडेक्स बना है 2005 में, यानी करीबन 18 साल पहले। अब आप यहाँ पर इस मिड कैप इंडेक्स का रिटर्न सिंस इंसेप्शन देखें, यानी जब से ये इंडेक्स बना, मतलब 18 सालों में इसका रिटर्न रहा 21.37, जो कि शानदार है। ध्यान दें, हम आगे जिस म्यूचुअल फंड की बात करेंगे उन्होंने तो इस इंडेक्स से भी अधिक returns दिए हैं, पर अभी आप मान लें कि अगर किसी ने 18 साल पहले केवल इस इंडेक्स में ही इन्वेस्ट किया होता 1 लाख रुपए, तब आज उसका पैसा 30 गुना होकर के हो जाता करीब 30 लाख रुपए से ऊपर। तो यही है लॉन्ग टर्म INVESTING की पावर। इसलिए हम लोग यहाँ केवल लॉन्ग टर्म के उद्देश्य से ही बात करेंगे, यानी 10 साल से ऊपर का निवेश। अब आपके सामने है ये कुछ best mid cap funds और इसमें से हम लोग 3 best mid cap funds चुनने वाले हैं। देखिए, हम यहाँ पर एक प्रकार से केवल returns को देखकर ही डिसीजन नहीं लेंगे कि ये बढ़िया है या वो बढ़िया है, पर इसका एक प्रकार से पूरा फंडामेंटल एनालिसिस करके आपको दिखाया जाएगा। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि यहाँ जो भी फंड्स डिस्कस किए जा रहे हैं उनमें मेरी किसी भी तरह से खरीदने या फिर बेचने की राय नहीं है। ये पूरी तरह से आपके डिसीजन पर ही निर्भर करता है। अगर आप मेरे चैनल से पहले से ही जुड़े हैं तब आप अल्फा, बीटा, स्टैंडर्ड डेविएशन और शार्प रेशियो का मतलब जानते ही होंगे, क्योंकि मैं इनको अक्सर ही डिस्कस करता रहता हूं। देखिए, अल्फा एक प्रकार से returns को बतलाता है और इससे आप ये समझ सकते हैं कि कितनी बार उस फंड ने अपने बेंचमार्क इंडेक्स के returns को बीट किया है। ये वैल्यू अधिक ही बढ़िया है। अब आता है बीटा और स्टैंडर्ड डेविएशन, जो बताता है कि फंड की वोलेटिलिटी इंडेक्स के कंपैरिजन में कितनी है। ये दोनों वैल्यू कम ही ठीक है और बीटा की वैल्यू एक से कम होना ठीक माना जाता है। फिर आता है शार्प रेशियो, जो कि है रिस्क रिवॉर्ड रेशियो। ये अधिक ही अच्छा है, जिसका मतलब होता है कि ठीक ठाक रिस्क लेकर के आप बढ़िया returns बना रहे हैं। अब यहाँ जो भी फंड हमने लिए हैं उनके या तो 10 साल पूरे होने वाले हैं या फिर वह 10 साल से अधिक हैं। फिर लॉन्ग टर्म के लिए हमने इनके 7 साल और 10 साल और जब से ये फंड्स चल रहे हैं तब से इसने कितने returns दिए वह ले लिए हैं और यहाँ पर हमने कंपैरिजन के लिए निफ्टी मिड कैप इंडेक्स को भी ले लिया है। अब आपकी सुविधा के लिए यहाँ पर ग्रीन मतलब पॉजिटिव और रेड मतलब नेगेटिव पॉइंट। अब देखें, सबसे पहले तो अगर अल्फा की बात करें तब ये अधिक ही बढ़िया है, तो ये क्वांट में सबसे अधिक है और मोतीलाल में भी लगभग सेम ही है, पर ये सबसे कम है पीजीआईएम इंडिया में। इसका मतलब है कि बीच-बीच में कई बार पीजीआईएम इंडिया ने अपने इंडेक्स से कम returns दिए हैं। पर इस हिसाब से पीजीआईएम इंडिया मिड कैप खराब नहीं हो जाता है, क्योंकि आप देखें ऐसे भी फंड्स हैं जिनका अल्फा नेगेटिव में है और ऐसे फंड्स को तो अवॉइड करना ही चाहिए जो अपने बेंचमार्क को ही बीट ना कर पाए। अब देखें बीटा जो सबसे अधिक है क्वांट का, जो होना ही है क्योंकि क्वांट के हालिया returns काफी अधिक हैं और इसलिए इसमें वोलेटिलिटी भी अधिक है। पर आप यहाँ देखें मोतीलाल ओसवाल में returns भी शानदार हैं, पर वोलेटिलिटी सबसे कम है इन सभी में। ये बहुत बड़ा पॉजिटिव है और जो आपको यहाँ इस शार्प रेशियो यानी रिस्क रिवॉर्ड रेशियो में भी दिख जाएगा, जो बताता है कि Motilal Oswal mid cap fund कम रिस्क में बढ़िया returns दे रहा है अपनी कैटेगरी में। अब स्टैंडर्ड डेविएशन भी क्वांट का सबसे अधिक है, मतलब क्वांट में वॉलेटिलिटी अधिक ही है। और अगर आप यहाँ पर सभी फंड्स का मैक्स मिन वैल्यू देखेंगे तब आप पाएंगे कि सबसे बढ़िया रिस्क रिवॉर्ड रेशियो सभी mid cap mutual fund में Motilal Oswal mid cap fund का है, जो काफी बड़ा प्लस पॉइंट है, जिसे अक्सर सभी इन्वेस्टर ओवरलुक करते हैं और इस पर ध्यान नहीं देते हैं। अब देखें सात साल के returns को, जो क्वांट का सबसे अधिक है और सबसे कम है एसबीआई मिड कैप का। यहाँ ये बात ध्यान दें कि सात साल में मिड कैप इंडेक्स ने 19.5% के returns दिए हैं और एसबीआई मिड कैप ने सात सालों में इंडेक्स से भी कम returns दिए हैं। पर अगर हम 10 साल के रिटर्न की बात करें तब एचडीएफसी इसमें बाजी मार ले जाता है। अब अगर इंडेक्स का रिटर्न देखेंगे 10 सालों का, तब वह है 21.8 और केवल दो फंड्स ही इसे बीट कर पाए हैं, वो है एचडीएफसी मिड कैप और मोतीलाल ओसवाल मिड कैप। और बाकी के दो निप्पॉन और एसबीआई अपने इंडेक्स के रिटर्न के करीब करीब ही हैं। फिर सिंस इंसेप्शन यानी जब से ये फंड चल रहा है तब से इनका returns क्या है। देखिए यहाँ जो भी फंड है उनका डायरेक्ट प्लान 10-12 सालों से है और इस समय में सबसे अधिक returns हैं मोतीलाल ओसवाल के। यहाँ क्वांट का रिटर्न सबसे कम है, पर अभी पिछले पांच सालों में क्वांट के सभी फंड्स ने जबरदस्त returns दिए हैं। एक्सपेंस रेशियो जो काफी बड़ा फैक्टर है वह निप्पॉन में अधिक है, पर इंडेक्स फंड का एक्सपेंस रेशियो कम ही होता है। अब बात आती है कि इन सब में से बेस्ट कौन सा है, तो देखिए मेरे विचार आपसे अलग हो सकते हैं, इसलिए किसी भी प्रकार के निवेश के लिए आप अपना रिसर्च जरूर करें। तो मेरे हिसाब से सबसे पहला स्थान मिलता है मोतीलाल ओसवाल मिड कैप को। और देखिए इस फंड में एक भी लाल निशान नहीं है और मेरे हिसाब से इसका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बेहतरीन होने के कारण इसे मिलता है प्रथम स्थान। अब दूसरा नंबर काफी मुश्किल था, इसलिए टाई है एचडीएफसी मिड कैप और क्वांट के बीच में। देखिए मुझसे पूछेंगे तब इन दोनों में से मैं एचडीएफसी को ही चुनूंगा, क्योंकि इस फंड का लॉन्ग टर्म ट्रैक रिकॉर्ड काफी बढ़िया है। पर जिस हिसाब से पिछले पांच छह सालों में क्वांट ने शानदार returns दिए हैं उसे छोड़ा भी नहीं जा सकता। पर हाँ, ध्यान दें कि quant mid cap fund में रिटर्न तो अधिक है, पर यह काफी वोलेटाइल भी है। अब तीसरा स्थान आश्चर्यजनक रूप से दिया जाता है मिड कैप इंडेक्स को, क्योंकि अगर कोई नया इन्वेस्टर है तब उसे बिना कुछ सोचे इंडेक्स ही देखना चाहिए। एक तो इसके रिटर्न शानदार हैं, जैसे हमने अपने स्टार्टिंग वाले एग्जाम्पल में बताया था। दूसरा, इनका एक्सपेंस रेशियो बाकियों से करीब आधे से भी कम है। और वैसे भी लॉन्ग टर्म Investing के लिए मिड कैप इंडेक्स Investing एक शानदार ऑप्शन है। अब आप मुझे कमेंट करके बताएं कि आपका फेवरेट कौन सा है। वैसे म्यूचुअल फंड के अलावा भी एक बेस्ट INVESTMENT ऑप्शन है ईटीएफ यानी एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स। अगर आप 2024 में INVESTMENT के लिए बेस्ट ईटीएफ की तलाश में हैं तब देखें यह वीडियो।